हेलो फिर्ट्स विलकम बेक तो माई चैनेल अलवाउट जौस में फिर्ट्स साच का जो वैकेंसी है वो जे इन एर डीडीसी के तरफ से निकल कर आ रही है सो ये स्ट्रेसर इसके लिए कॉम्प्लीट्ली यलीजेवेले विदाउट गेट है पर्मनेंट गवर्नमेंट जौब है जिसमें आप लोग को सेलरी 1,2500 वान पर मुल जाएगी इसमें अलोबर इंडिया किसी भी स्टेट से आप लोग बिलोंग करते हो तो इसके लिए अपलाई कर सकते हो तो लिजिविल्टी क्राइटरिया, सेलेक्शन प्रोसेडियोर और अप्लिकेशन प्रोसेडियोर सब कुछ में वीडियो में आगे जाके डिस्कस करूँगा तो वीडियो को स्किप मत करना लास तक देखिएगा तो नेक्स चलते ऑफिशिल इंट्वेशन की तरफ तो फ्रेंट्स यह है इसका ओफिशिल इंट्वेशन जो आप लोग देख पा रहे हो कि जोहलन नहीरू अलुमिनियम रिसर्च डेवलाप्मेंट एंड डिजाइन सेंटर की तरफ से निकल कर आ रही है जो मिनिस्ट्री ऑफ माइन्स गवर्णमेंट ऑफ इंडिया के अंडर आती है तो फ्रेंट्स नोट्वेशन स्टार्ट करने से पहले अगर फॉस्ट इम चैनल पे विजिट कर रहे हो तो चैनल को सस्क्राइब करके बिलाइक उनको प्रेस कर दो ताक कि आप लोग आने वाले सारी अपडेट मिल सके और विडियो को लाइक और दोस्तों के शाथ रोज शेर भी कर दिया करो यार ताकि हमें ही मोटिवेशन मिले ऐसे अच्छे अच्छ नोटिवेशन आप लोग के लिए लेके आने के लिए और टेलिग्रम चैनल से जाइन हो करके राखिए जॉब के रिलेटेड लेटेस्ट आपडेट पाने के लिए तो स्टार्ट करते दियल्स नोटिवेशन की तो फ्रेंस होस्ट अफॉल ही एक पर्मरेंट जॉब है कोई भी कॉन्ट्रेक्ट चुआल या तो टिम्पुरारी जॉब नहीं है जिसमें जुनियर साइन्टिस्ट पोस्ट के लिए वैकेंसी आई है जिसमें आप लोग को सलरी लेवल 10 के इसाब सियाने की 56,100 से लेके 1,77,500 रहेगी और उसके साथ साथ अप लोग अलोग अलोएंसीस अगरा भी प्रोवाइट किया जाएगा और अलोएंसीस एट करने के बाद अप लोग को ग्रॉस सलरी 1,250,100 रहेगी इसमें अपलाई करने के लिए जनारिल और इडाबले स्केनियर्स के लिए मैक्सिमम एज लिमेट 35 येर्स तरहा गया है इसमें अपलाई करने के लिए अगरा अप लोग केमिकल, मेटलारजी, मेकानिकल और मेटेरियल साइन्स डिसिप्रिन में से 4 सल का बीवी टेक कियो तो इसमें अपलाई कर सकते हो उसके लाबा अगर आप लोग mineral processing में से M.E.M.Tech की हो तो भी इसके लिज़ेवेलो इसमें apply कर सकते हो उसके लाबा अगर आप लोग geology या तो chemistry में से masters की हो तो भी इसके लिज़ेवेलो इसमें apply कर सकते हो इस particular post में apply करने के लिए कोई भी experience की requirement अई पे नहीं है तो अगर आप लोग get qualified नहीं हो, तब भी आप लोग इसके लिए completely eligible हो, इसमें apply कर सकते हो अगर आप लोग SCST, OBC और PWD candidates हो, तो उनलोग को as per government norms, education मिल जाएगी selection process में आपके educational qualifications का जो भी mark से उसके विशस पे आप लोग को shortlist किया जाएगा अगर आप लोग उसमें shortlist होते हो, तो उसके बाद आप लोग return test के लिए बुलाया जाएगा अगर आप लोग return test में qualify करोगे तो उसके बाद होगा आप लोग का interview और अगर आप लोग इस दोनों stage में qualify करते हो तो उसके बाद आप लोग का स्लिक्षा नहीं पे हो जाएगी इसमें आप लोग का जॉब लोकेशन नाकपूर पे रहेगी इसमें एपलाई करने के लिए आप लोग को इसका जो ऑफिशिल उपसाइड है उसी उपसाइड होजित करके ऑनलाइन एप्लिकेशन फॉर्म फिल कर करना होगा एप्लिकेशन फिकी बात करें तो फ्रंस यहीं पे जनारेल ओवीसी और एडाब्लीस के लिए 500 रूपीस एप्लिकेशन फिर रहा गया है सिमिलरली कोई भी एप्लिकेशन फिर ही पे नहीं रखा गया है कॉम्प्लिकेशन फिर फ्री है उन लोग के लिए इसमें एप्लाइ करने के लिए लास्ट डेट रहा गया है 9 जून 2023 तो फ्रंस यही कुछ अपडेट है जो जेन यार डिडिसी के तरफ से निकल कर आ रही है बाकि जब इसका फुल नोटिविकेशन आउट होगा तो मैं उस टाइम इनफॉर्म कर दूँगा तो फ्रेंट्स इही इसका इटल शॉर्ट नोटीस आयोब आप लोग को हार एक इनफॉर्मेशन समझ में आ गया होगा अगर फिर भी कोई डाउट सथ क्वेस्टेंस है तो आप लोग क इस वीडियो पर एक नहां चरुनरसन के साथ अब तक के लिए गुडबाई थैंक यू